हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? Myself Tarachand, team math CLC Sikar. आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं अपनी टेस्ट सीरीज का आ, पेपर नंबर सेवन, और इसके अंदर हमारे जो टॉपिक्स है वो है application of derivative and indefinite integration. इन्हीं दो, दोनों टॉपिक से मिलकर के ये पूरा पेपर आपका बना हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं सबसे पहले question number one. Question number one जो है वो हमारे एक पैसेज से रिलेटेड है। सो बात करते हैं इस पैसेज के अंदर देखिए हमें जो चीजें दी गई है उसकी हेल्प से कैसे सॉल्व करना है। क्या दिया देखो, for a positive real numbers a and b consider a function f x बराबर a x minus b x cube. ये फंक्शन हमें कंसीडर करना है which is four extrema on minus one to one at each of which mod over f x equal to one. चलिए ये हमें इंफॉर्मेशन दी गई है, इसी इंफॉर्मेशन की हेल्प से सबसे पहले हमें ए और बी में एक रिलेशन निकालना है या ए और बी को सॉल्व करके वैल्यूज फाइंड आउट करनी है, और फिर फर्दर हमें इसमें आगे दो क्वेश्चंस और है उन्हें सॉल्व करना है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कैसे निकलेंगे ए और बी। सबसे पहले तो ये जो है हमारे पास में एक क्यूबिक फंक्शन है। सो एक क्यूबिक फंक्शन के अंदर जनरली हमारे पास में कितने पॉइंट ऑफ एक्सट्रीमा आ सकते हैं, तो वो दो आते हैं हमेशा। आप सबको पता होगा कि क्यूबिक का जो ग्राफ होता है हमारे पास में ज्यादा से ज्यादा उसके अंदर कितने आ सकते हैं, दो पॉइंट ऑफ एक्सट्रीमा आ सकते हैं, एक यहां पर और एक यहां पर। क्लियर है? सो सेकंड, अब दो है लेकिन इसके अंदर दिया हुआ है कि आपको है फोर एक्सट्रीमाज ऑन माइनस वन से वन। इसमें बोला गया है कि चार एक्सट्रीमा है, तो इसका क्या मतलब हुआ कि जब हमें पता है कि दो ही होते हैं तो चार कैसे हो सकते हैं? तो चार इसलिए हो गई क्योंकि हमारे सामने इसकी जो डोमेन है ना वो क्या कर दी है, वो इन्होंने यहाँ पर फिक्स कर दी है। और डोमेन फिक्स करने से क्या हुआ देखो, और डोमेन फिक्स करने से हमारा जो भी इसका ग्राफ बनेगा, जैसे फॉर एग्जांपल इस तरीके से बन गया, ठीक है, तो डोमेन फिक्स करने से ये जो पॉइंट होगा ये भी एक एक्सट्रीमा का काम करेगा, ये पॉइंट भी एक एक्सट्रीमा का काम करेगा, ये भी एक एक्सट्रीमा का और यह भी एक एक्सट्रीमा का काम करने वाला है। तो ये जो चार पॉइंट है ये चारों के चारों आपके सामने क्या है बच्चों, ये चारों के चारों आपके सामने एक्सट्रीमाज पॉइंट है, और इन्हीं की हेल्प से अब हमें अपने क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो दूसरी चीज एक और जो इसमें दी रखी है आपको वो दे रखा है mod over f x equal to one. इसका क्या मतलब हुआ कि ये जो आपके पास में वैल्यू है आप ऊपर वाली, ये तो कितनी होगी, वन होगी, और ये जो नीचे वाली जो वैल्यू है ये कितनी होगी आपके पास में माइनस वन होगी, क्योंकि यहाँ से एफ एक्स की दो वैल्यूज आ सकती है, एक वन और एक माइनस वन। That means इन दोनों पॉइंट के ऊपर जो वैल्यू होगी वो आपकी क्या होगी, सेम होगी, और ऐसे ही जो ऊपर वाले जो दोनों पॉइंट है वहां पर भी वैल्यू क्या होगी बच्चों, सेम होगी। क्लियर है? चलिए अब देखिए ये पॉइंट तो अपने को पता है क्योंकि डोमेन का सबसे छोटा पॉइंट है, so that point will be minus one और this point will be one, ठीक है ना, ये माइनस वन होगा और दूसरा जो पॉइंट है आपके सामने that will be equal to x equal to one. ये जो दो पॉइंट्स है आपके सामने ये alpha and beta, for example यहाँ पर एक्स कोऑर्डिनेट्स अल्फा होगा, वाई कोऑर्डिनेट्स बीटा होगा, ठीक है। तो वो हमें क्या करने हैं, निकालने हैं, करने हैं। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले आ, अगर हम बात करें कि ए और बी आपको क्या दे रखे हैं, पॉजिटिव रियल नंबर्स दे रखे हैं ना, ए और बी पॉजिटिव रियल नंबर है। अच्छा, पॉजिटिव रियल नंबर है that means B भी पॉजिटिव होगा, और बी पॉजिटिव होने का मतलब क्या हुआ कि क्यूबिक जो है आपके सामने, ठीक है, उसके अंदर x का जो कोएफिशिएंट है वो आपके सामने क्या हो गया, नेगेटिव हो गया, और x का, x cube का कोएफिशिएंट अगर नेगेटिव होता है, ठीक है, तो फिर आपके पास में ग्राफ नीचे से शुरू नहीं होता है, फिर कहां से शुरू होता है, फिर ऊपर से शुरू होता है। That means इस टाइप का डायग्राम बनेगा हमारे पास में इन पॉइंट्स के बीच में। क्लियर? ये पॉइंट है अपने पास में माइनस वन, ये पॉइंट अल्फा मान लेते हैं, ये पॉइंट बीटा मान लेते हैं, ठीक है, और ये जो पॉइंट है आपके पास में ये वन है, ठीक है ना, ये अल्फा है। क्लियर? क्योंकि सबसे लेफ्ट हैंड साइड का जो पॉइंट होगा that is minus one, उसके बाद में अल्फा, उसके बाद बीटा और उसके बाद में वन। क्लियर? अच्छा, एफ ऑफ माइनस वन पर इसकी वैल्यू कितनी होगी बच्चों? एफ ऑफ माइनस वन पर, आ, क्योंकि ऊपर जो वैल्यू है वाई की वो वन होगी और नीचे माइनस वन होगी, ठीक है, तो दोनों में से किसी भी एक पॉइंट पर अपन वैल्यू निकाल के वन के बराबर करें अगर, तो एफ ऑफ वन की वैल्यू कितनी होगी बच्चों? एफ ऑफ वन की वैल्यू होगी माइनस वन और एफ ऑफ माइनस वन की वैल्यू होगी वन। सो अपन ये कर लेते हैं, एफ ऑफ माइनस वन बराबर कितना दे रखा है अपने को, one. F of minus one कितना होगा यहाँ पे पुट करो देखिए इसके अंदर, so that is minus A plus B बराबर वन, ठीक है। तो यहां से अपने को क्या मिलेगा, यहां से अपने को A minus B plus one बराबर जीरो मिलेगा, ठीक है। एक कंडीशन आ गई हमारे पास में यहाँ से, क्या हमें ऐसा दे रखा है क्या ए माइनस बी बराबर माइनस वन, तो माइनस वन नहीं दे रखा, हमें वन दे रखा है, that means ये ऑप्शन तो गलत है बच्चों, है ना, ए माइनस बी का वैल्यू ये नहीं होगा। इसका मतलब कोई और रिलेशन भी आ रहा होगा जिसकी हेल्प से हो सकता है कि आपका ए प्लस बी आ रहा होगा या इसमें से कोई भी एक ऑप्शन सही होगा। क्लियर? अच्छा, ये पॉइंट्स जो होते हैं आपके पास में, यहाँ पर भी हमें वैल्यू पता है that is one alpha and beta पर। तो ये अल्फा और बीटा क्या है, तो अल्फा और बीटा है बच्चों हमारे पास में, इसके अंदर पॉइंट ऑफ एक्सट्रीमाज है। पॉइंट ऑफ एक्सट्रीमाज क्या होते हैं, जहां पर एफ डैश एक्स जीरो या अनडिफाइंड, तो यहाँ पर तो माइनस वन और वन पर तो अनडिफाइंड था, अल्फा और बीटा पर एफ डैश एक्स जीरो होगा। तो इसको डिफरेंशिएशन करें, सो एफ डैश एक्स कितना आएगा बच्चों, एफ डैश एक्स बराबर आएगा a minus three b x square, ठीक है। इस पॉइंट अल्फा के ऊपर या बीटा के ऊपर किसी पर भी बात करें, यहाँ पर भी वैल्यू कितनी होगी आपके सामने, ठीक है ना, ये जो फंक्शन है यहाँ पर dy by D x की वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो जीरो करोगे तो कितना आएगा, एक्स स्क्वायर बराबर ए बाई थ्री बी, ठीक है। एक्स की दो वैल्यू आएगी, उसमें से एक वैल्यू आपकी अल्फा होगी, दूसरी वैल्यू बीटा होगी, ठीक है। और अगेन हमें पता है कि एफ ऑफ अल्फा या एफ ऑफ बीटा का जो मॉड है आपके सामने, ठीक है ना, वो कितना है दे रखा है, वो दे रखा है आपको एफ ऑफ अल्फा या f of beta will be equal to one या एफ स्क्वायर ऑफ अल्फा बराबर वन, ठीक है ना। एफ ऑफ माइनस वन है तो स्क्वायर करोगे तो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। क्लियर। अब देखो इसके इससे अपन वैल्यू निकालते हैं, कैलकुलेट करते हैं। देखो इसके अंदर अल्फा पुट करोगे यहाँ पर तो क्या बनेगा, देखो एफ स्क्वायर ऑफ अल्फा बराबर आ जाएगा आपके पास में ए Alpha minus b alpha cube का होल स्क्वायर ऐसा आ जाएगा, और इसकी वैल्यू वन दे रखी है। अच्छा, अल्फा स्क्वायर की वैल्यू कितनी है आप यहाँ से पता है, अल्फा स्क्वायर बराबर होगा ए बाई थ्री बी, ठीक है। इसमें पुट करो, देखो वन बराबर, इसमें से अल्फा कॉमन ले लो, alpha square that is a by three b, और साथ में यहाँ पर कितना आएगा a minus b alpha square, alpha square will be a by three b का होल स्क्वायर, बी से बी कट जाएगा, एलसीएम ले लीजिए three minus one that is two, और टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा बच्चों फोर, और नीचे कितना आ जाएगा nine, nine into three twenty seven, so twenty seven into b बराबर इधर कितना आ जाएगा फोर ए क्यूब। तो एक रिलेशन आ गया हमारे पास में ये सिंप्लीफाई करने से। So twenty seven b will be equal to four a cube, ये रिलेशन देखो हमें डायरेक्ट दिया गया है, तो यही है बच्चों हमारा सही ऑप्शन, ठीक है। सो क्वेश्चन नंबर वन का जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा हमारा थर्ड ऑप्शन। क्लियर है सबको? अब देखो यहाँ पर जो चीजें आई है ना उसको अपन थोड़े ध्यान में रखते हैं, ताकि अपने अगले क्वेश्चन में जब चलेंगे तो वहां पर वो चीजें काम में आएगी। और that is ये जो दोनों रिलेशंस आए हैं यही है हमारे लिए इंपॉर्टेंट। एक तो a माइनस बी बराबर कितना है बच्चों माइनस वन, और दूसरा जो रिलेशन आया हमारे पास में that is twenty seven b बराबर फोर ए क्यूब, ये जो थर्ड ऑप्शन सही ऑप्शन था, ठीक है। तो ये दोनों हमारे पास में क्या है सही, ठीक है। तो इन दोनों को ध्यान में रखिएगा, ये हमारे आगे आने वाले क्वेश्चनों के अंदर काम में आएंगे। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है, ट्वेंटी सेवन बी बराबर फोर ए क्यूब। चलिए सो बात करते हैं, देखिए इस क्वेश्चन के अंदर हमारे पास में क्या रिलेशन आया था, ट्वेंटी सेवन बी बराबर फोर ए क्यूब और ए माइनस बी बराबर माइनस वन। ये हमारे पीछे वाले क्वेश्चन के अंदर दोनों चीजें आई थी, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या पूछा है कि आपसे पूछा है कि ऐसे कितने फंक्शंस होंगे एफ जो पॉसिबल हो सकते हैं। तो चलिए इसको सॉल्व करके देखते हैं, यहाँ से सॉल्व करने से पता चलेगा कि ऐसे कितने फंक्शंस आने वाले हैं। तो एक काम करते हैं, यहाँ पर b की जगह पुट कर देते हैं a plus one, तो ये कितना आ जाएगा देखो twenty seven into a plus one will be equal to four a cube, ठीक है, ऐसा आ जाएगा। इसको सॉल्व करते हैं, देखो कितना आएगा four a cube minus twenty seven a और साथ में आएगा minus twenty seven and that will be equal to zero. Clear है? तो ये हमारे पास में इसके फैक्टर्स हो गए हैं। अब देखो इसके फैक्टर्स करते हैं, इसमें से एक फैक्टर तो इसका होगा a minus three, क्योंकि a इक्वल टू थ्री इसमें पुट करो, देखो इसको सेटिस्फाई कर रहा है एटी वन ट्वेंटी सेवन और यहाँ पर ट्वेंटी सेवन का क्यूब और इंटू फोर, ठीक है, तो ये इसको सेटिस्फाई कर जाएगा। साथ में यहाँ बचेगा आपके सामने four a square that is four a cube minus twelve a square, यहाँ से आएगा सो प्लस ट्वेल्व ए और कर देते हैं तो ये इसके साथ में कंप्लीट हो जाएगा। और इसके बाद में कितना आएगा देखो twelve into three there will be thirty six, तो हमें कितना और चाहिए होगा नाइन, ठीक है ना, सो प्लस नाइन, ठीक है ना, नाइन इंटू A there will nine a, so subtract होके माइनस ट्वेंटी सेवन हो जाएगा एंड साथ में minus twenty seven equal to zero. तो यहाँ से देखो इसके फैक्टर कर लीजिए आप लोग, a माइनस थ्री इंटू ये आ जाएगा टू ए प्लस थ्री का होल स्क्वायर बराबर जीरो। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ से सॉल्व करने से हमें a की दो वैल्यूज मिलेगी, a बराबर थ्री और a बराबर माइनस थ्री बाई टू। और a की जब दो आपकी वैल्यूज आ रही है थ्री और माइनस थ्री बाई टू, तो उसके करस्पॉन्डिंग b की भी दो वैल्यूज आएगी। लेकिन देखो बच्चों, एक क्वेश्चन में आपको चीज दी गई है कि positive real numbers a and b, इसका मतलब ये हुआ कि आपको ये नंबर तो नहीं लेना है, ठीक है, क्योंकि ये नंबर कैसा है, नेगेटिव, ठीक है। तो सिर्फ आपको एक नंबर लेना है a equal to three, a की वैल्यू थ्री पुट करने से b भी पॉजिटिव आना चाहिए, क्या पॉजिटिव आ रहा है तो चेक कर लेते हैं, b बराबर आ जाएगा फोर, तो ये भी बिल्कुल सही है, a जब थ्री होगा तो b four होगा, that means एक पेयर ऐसा आ रहा है, that means ऐसा एक फंक्शन होगा एफ एक्स, ठीक है ना, जो हमारे लिए क्या होगा, इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। So a equal to three and b equal to four, only one function, और ऐसा हमारे पास में कौन सा ऑप्शन है बच्चों, फर्स्ट ऑप्शन, जो कि हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं, इसको ध्यान में रखिएगा, a का वैल्यू तीन और b का वैल्यू फोर आया है, नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारे काम में आने वाला है। चलिए देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री क्या आ रहा है। क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर देखो क्या है अपने के पास में, हमें a equal to three और b equal to four आया था, उसको ध्यान में रखते हुए क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए देखो f x plus p equal to zero, इसका हमें सॉल्यूशन निकालना है ना। Solution of the equation f x plus p equal to zero, p belong to minus one by three to one by three. चलिए देखते करते बात कौन सा ऑप्शन सही आ रहा है। देखे सो एफ एक्स क्या है, सबसे पहले तो ये वैल्यूज पुट कर देते हैं यहाँ पर। सो एफ ऑफ एक्स बराबर आ जाएगा बच्चों हमारे पास में कितना, three x minus four x cube. Clear, यहाँ पुट कर देते हैं। देखो तो p plus f x, f x है हमारे पास में three x minus four x cube will be equal to zero. So p बराबर कितना आ गया बच्चों, four x cube minus three x. अब देखो अपने को x निकालना है और ऑप्शन को ध्यान से देखो, ऑप्शन हमें कॉस में दिए गए हैं, ठीक है। तो कुछ ऐसा कीजिए जिससे ये कॉस के अंदर आ जाए। तो ध्यान से देखिए इस टर्म को, ये किस चीज की टर्म लग रही है कॉस के अंदर, कॉस थ्री थीटा का फॉर्मूला लग रहा है, बिल्कुल। इसके अंदर x इक्वल टू पुट कर दीजिए बच्चों आप कॉस थीटा, ठीक है। तो p की वैल्यू कितनी आएगी देखो, p बराबर four cos cube theta minus three cos theta, that will be equal to cos three theta. तो यहां से थ्री थीटा बराबर कितना आ जाएगा बच्चों, that is cos inverse p, ठीक है। सो थीटा बराबर कितना आ जाएगा, cos inverse p divide by three, ठीक है। लेकिन हमें थीटा नहीं चाहिए, हमें तो x चाहिए, तो और x किसकी वैल्यू है, cos की, तो इसमें फिर दोनों साइड cos लेंगे यहाँ पर, तो cos theta बराबर कितना आ जाएगा, इसको चेक करते हैं। देखो cos लोगे तो cos theta बराबर cos of cos inverse three by cos inverse p by three, ठीक है, ऐसा कोई ऑप्शन है तो वो है बच्चों आपका सही आंसर। और बिल्कुल देखो आपको ऐसा ऑप्शन दिया गया है, कौन सा ऑप्शन है, सेकंड ऑप्शन जो कि सही है, क्योंकि यहाँ पर साइन में दे रखा है, यहाँ कॉस में है, इसमें वन बाई टू है इसलिए गलत हो जाएगा, तो सिर्फ और सिर्फ आपका सेकंड ऑप्शन सही होगा। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर थ्री जिसका आंसर टू है। क्वेश्चन नंबर जो टू था उसका आंसर वन आया था और क्वेश्चन नंबर वन का जो आंसर था वो थर्ड ऑप्शन था आपका। तो ये था आपका पहला पैसेज इस पेपर का। अब आगे बात करते हैं अपन लोग पैसेज नंबर टू के बारे में कि पैसेज नंबर टू में हमें क्या दिया है और क्या करना है। आइए देखते हैं पैसेज नंबर टू में देखो क्या है। यहां पर आपको कुछ फंक्शंस दिए गए हैं, उन फंक्शंस को सिंप्लीफाई करके और आपको आ, कुछ क्वेश्चंस है उनको सॉल्व करना है। और ध्यान से अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो क्योंकि सबसे पहले जी एक्स दे रखा है, फिर एफ के अंदर एक रिलेशन दिया गया है और लास्ट में एच एक्स दिया गया है। और पहले क्वेश्चन में अगर बात करें तो देखो h x upon x means हमें एच एक्स चाहिए, ठीक है, एच एक्स की नीड है, हमें हंड्रेड परसेंट एच एक्स चाहिए, तो एच एक्स चाहिए और वो कैसे निकलेगा आइए उसके बारे में बात करते हैं। ठीक है, जी एक्स तो आपको दिया गया है, लेकिन एक चीज ध्यान रखिए कि आपको जो भी क्वेश्चन में काम करना है, जी की डोमेन वन से इनफाइनाइट है, मींस एक्स की वैल्यू वन से इनफाइनाइट है, मींस आपको हमेशा इस क्वेश्चन के अंदर जो भी काम करना है वो वन से आगे करना है ना, वन से लेकर इनफाइनाइट के बीच, उसके पीछे का अगर कोई भी आंसर आ रहा है तो उसको आपको कंसिडर नहीं करना है। क्लियर? चलिए बात करते हैं सबसे पहले, ये इसकी डोमेन है, ये जी एक्स अपने को दे रखा है। अब आते हैं अपन एफ एक्स के अंदर। सबसे पहले देखो f k x denotes by this, इसका मतलब ये हुआ कि एफ जीरो जो है आपके सामने, एफ जीरो ऑफ एक्स बराबर कितना, ये तो दे भी रखा है, that will be equal to x. ठीक है, अब निकालना है जैसे फॉर एग्जांपल मेरे को एफ ऑफ वन एक्स, ठीक है ना, एफ ऑफ वन एक्स का क्या मतलब हुआ, देखो यहां से तो कुछ निकलेगा नहीं तो आगे चलते हैं, इसमें के की वैल्यू वन पुट कर देते हैं, तो एफ ऑफ वन एक्स बराबर आ जाएगा g of f of k की वैल्यू वन पुट करोगे तो जीरो एक्स। इसका मतलब ये हुआ कि आपको जो एफ ऑफ जीरो एक्स है वो कितना है, एक्स है, तो आपको ये इसमें पुट करना है, so that is g of x, और जी ऑफ एक्स कितना दे रखा है आपको, x divide by x minus one. तो इस तरीके से हमने क्या कर लिया, एफ वन एक्स निकाल लिया है। ठीक है, सिमिलरली बच्चों आप एफ टू एक्स निकालिए, कितना आएगा, एफ टू एक्स बराबर कितना आएगा, g of f of one x. ठीक है ना, एफ ऑफ वन एक्स अपन ऊपर निकाल चुके हैं, x upon x minus one, that means आपको जी में पुट करना है बच्चों x divide by x minus one, और ये अपन निकाल सकते हैं कंपोजिशन से क्योंकि अपने को जी एक्स फंक्शन पता है, इसमें पुट कर दीजिए। तो x की जगह पुट करेंगे x minus one divide by x divide by x minus one minus one, कितना आ रहा है देखो सॉल्व करो, ये आ जाएगा x divide by x minus one एलसीएम लेंगे x minus x plus one divide by x minus one. तो देखो इससे ये कट जाएगा और x से x cut जाएगा तो नीचे सिर्फ वन बचेगा और वापस x आ जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि f जीरो एक्स के बराबर आ रहा है आपके पास में क्या, f टू एक्स। ऐसे ही बच्चों सिमिलरली अगर आप आगे निकालेंगे तो f ऑफ थ्री एक्स जो आएगा आपके पास में वो इसके बराबर आएगा, किसके, वन के। क्यों? क्योंकि वापस x आ गया ना, इसका मतलब दोबारा x पुट करेंगे तो वापस क्या आएगा, यही फंक्शन आएगा। फिर f ऑफ फोर निकालोगे तो वापस, क्योंकि उसमें पुट करोगे तो वापस f ऑफ फोर एक्स इसके बराबर आएगा। और g of five x f of five x निकालोगे तो वो इसके बराबर आएगा। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि जितने भी ऑड वाली जो टर्म है वो तो बराबर होगी x upon x minus one, और जितनी भी इवन वाली जो टर्म है वो आपके सामने किसके बराबर होगी, x के बारे बराबर। क्लियर है? चलिए अब देखो अपन एच एक्स निकाल लेते हैं, क्योंकि अगर ये आ गया अपने पास में तो एच एक्स अब अपन आसानी से निकाल सकते हैं। कैसे देखो, एच एक्स बराबर क्या है, अगर इसको सिंप्लीफाई करो तो मीन्स आपको सिग्मा सॉल्व करना है, तो एच ऑफ एक्स बराबर हो गया k की पावर जी, टू की power zero, that is one into f of zero x, सबसे पहले ये आएगा। फिर वन पुट करेंगे तो टू की पावर माइनस वन उसको नीचे ले आइए into f of one x, फिर आएगा one by two square into f of two x, फिर आएगा one upon three, one upon two cube into f of three x, ऐसे चलता रहेगा। और देखो ये अपने को पता है कि ये सब बराबर है, f of zero, f of two, f of four, ये सब बराबर है, तो इन सब की जगह पर आप लिख सकते हो एफ ऑफ जीरो एक्स। तो पीछे क्या बचेगा, इसके साथ में वन है, इसके साथ में वन बाई टू स्क्वायर है, फोर के साथ में टू की पावर फोर आएगा अप टू इनफाइनाइट, मीन्स ये क्या है, एक इनफाइनाइट जीपी। ऐसे ही बच्चों ये सब बराबर है, अपने को पता है एफ वन, एफ थ्री और एफ फाइव ये सब बराबर है, तो इन सबको अगर मैं कॉमन लेकर के f of one x by two को कॉमन ले लूं तो पीछे क्या बचेगा, इसमें वन बचेगा, उसमें टू क्यूब है लेकिन वन बाई टू अपने कॉमन ले लिया तो यहां पर भी कितना बचेगा, one by two square plus one upon two की पावर फोर एंड सो ऑन, इस तरीके से आगे आ जाएगा। फिर देखो ये फैक्टर कॉमन आ गया और ये क्या है, एक इनफाइनाइट जीपी जिसका सम आप निकाल सकते हो बड़े आसानी से, one divide by one minus one upon four, इसको कॉमन लेके इसका सम निकाल लीजिए। एफ ऑफ जीरो एक्स कितना है अपने पास में, अपने को पता है x plus f x by two, f one x by two, f of one किसके बराबर था, जी एक्स के बराबर, so that is x divide by x minus one and whole divide by two, ऐसा आ जाएगा। इसको सॉल्व कर लेते हैं, देखो फोर माइनस वन थ्री, तो ये ऊपर चला जाएगा फोर डिवाइड बाई थ्री, और साथ में यहाँ पर कितना आएगा, एलसीएम ले लीजिए, so that is two x square minus two x माइनस टू आएगा, minus two into one will be minus two x and that is plus x divide by two into x minus one, ऐसा आ जाएगा अपने पास। और फाइनली देखो इससे इसको काट दो तो ये तो टू टाइम कट जाएगा, तो आपके सामने आ जाएगा two by three into two x square minus x divide by कितना आ जाएगा x minus one. तो ये आ गया आपके पास में एच एक्स, ठीक है। बस ये फंक्शन ही आपको चाहिए था, ठीक है ना, ताकि आप अपने आगे क्वेश्चनों को सॉल्व कर सके। तो ये है आपका final function two x square minus x divide by x minus one, ठीक है। एच एक्स आ गया, तो अब ये लिमिट आप बड़े आसानी से निकाल सकते हो। H x divide by x limit x tending to infinity, ठीक है ना। उसको देखो uh, अगर आप मल्टी टू को बाहर रखें, two x square minus x divide by x minus one वहां पर है और x देखो यहाँ पर डिवाइड में है, तो इस x से उसके डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर दो, सो थ्री बाहर, पीछे बचेगा x square minus x. अब आप सबको पता होगा अगर limit x tending to infinity होता है तो डोमिनेटिंग टर्म कौन सी होती है, हाईएस्ट पावर वाली, तो हाईएस्ट पावर को रखो, बाकी सबको हटा दो। तो ऊपर तो आएगा four x square divide by नीचे आएगा थ्री एक्स स्क्वायर, ये कट जाएगा और आपका आंसर हो जाएगा चार बटे तीन, ठीक है। तो यह है आपका आंसर। फोर बाई थ्री कौन सा ऑप्शन है, सो इसमें थर्ड ऑप्शन है, इसको आप थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिएगा क्योंकि यहाँ पर इसमें मैंने लिख दिया है, ठीक है, बट आपके साम-, पास में पेपर है सभी के अंदर, तो फोर्थ का जो सही आंसर होगा वो होगा आपका थर्ड ऑप्शन, ठीक है। इसी के साथ में आपको ये फंक्शन भी याद रखना है, ठीक है ना, two by three two x square minus x, क्योंकि ये हमारे अगले क्वेश्चन में काम में आएगा, तो इसको ध्यान में रखिएगा। Two x square minus x, ठीक है, टू बाई थ्री के साथ क्या है देखो, पहले फंक्शन को लिख लेते हैं, two x square, question number four अपना हो गया था, क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में अपने को बात करनी है। देखो देखिए कितना आ रहा है। क्वेश्चन नंबर फाइव में पहले लिख लेते हैं उस फंक्शन को, two x square minus x divide by x minus one into two by three, ठीक है, ये हमारा एच एक्स आया था, ठीक है। चलो क्या पूछा है सेकंड क्वेश्चन के अंदर, देखो ध्यान से। सेकंड क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि h x has a point of local minima at, ठीक है, जो एच एक्स फंक्शन है उसके अंदर लोकल मिनिमा कौन सा पॉइंट होगा, और लोकल मिनिमा लोकल मैक्सिमा निकालने के लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, इस फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा एच ऑफ एक्स को, ठीक है। तो चलिए इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं और देखते हैं कितना आएगा। H dash of x will be equal to, इसका डिफ्रेंशिएशन कर लीजिए, टू बाई थ्री को तो बाहर रख लीजिए पूरे को, ठीक है, नीचे आएगा आपके पास में x माइनस वन का होल स्क्वायर, और अब ऊपर देखो, पहले ऊपर का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो आएगा four x minus one into x minus one, और माइनस साइन नीचे वाले को डिफ्रेंशिएशन कर दीजिए वन, और ऊपर वाला as it is, that is two x square minus x into one.
अब देखो इसको सॉल्व कीजिए। देखिए ये इसमें वैसे स्क्वायर आ रहा है और ये, जब भी स्क्वायर वाली टर्म होती है तो वहां पर मिनिमम मैक्सिमम नहीं आता है, तो इस वाली टर्म से तो कुछ आएगा नहीं। ऊपर वाली जो टर्म्स है उसको सॉल्व करते हैं, देखते हैं कितना आएगा। Four x square minus two x square will be two x square, ठीक है। फिर आएगा माइनस का फाइव एक्स प्लस वन, इसको लिख लेते हैं एक बार, माइनस का फोर और minus five x plus one, और यहां से आ जाएगा आपके पास में plus x, minus minus plus हो जाएगा। So two x square minus four x plus one, इसको सॉल्व करते हैं। देखो इसमें सॉल्व, इसको जब जीरो के बराबर करोगे, इसका डी पॉजिटिव है तो दो रूट्स आएंगे, वो क्या आ रहे हैं उसके बारे में बात करते हैं। देखो x बराबर आएगा four plus minus sixteen minus four into two eight divide by four, कितना आ रहा है x बराबर फोर प्लस माइनस, इसमें से फोर कॉमन ले लीजिए, so two, four minus two that is root two divide by four. So दो वैल्यूज आ रही है, एक two minus root two by two और एक two plus root two by two, ठीक है ना। आ, देख लीजिए ध्यान से, यहाँ पर जो आपके पास में जो वैल्यूज आ रही है that is two plus root two by two and साथ में आ रही है आपके सामने two minus root two by two, ठीक है। आ, तो इसमें अगर हम बात करें आगे तो ऐसे ऑप्शंस भी दिए गए हैं अपने को, two plus root two by two देखो यहाँ पर दिया गया है, ठीक है, that means ये होगा आपका सही ऑप्शन। अब आप कहेंगे कि ये क्यों नहीं होगा two minus root two by two, तो उसके लिए देखो बात करते हैं अपन लोग। जब आप इसके अंदर पुट करोगे यहाँ पर तो इधर आएगा two minus root two by two, इधर आएगा two plus root two by two, इधर आएगा पॉजिटिव, इधर नेगेटिव, इधर पॉजिटिव। इसका क्या मतलब हुआ कि इसके पहले तो ग्राफ आपका बढ़ रहा है, इन प्लस साइन का मतलब इंक्रीज होगा, फिर डिक्रीज होगा और फिर वापस इंक्रीज होगा। तो आपसे पॉइंट ऑफ मिनिमा पूछा है तो पॉइंट ऑफ मिनिमा वैसे कौन सा पॉइंट होगा, ये वाला। एक तरीका तो ये हो गया कि ये पॉइंट ऑफ मिनिमा ही क्यों होगा। दूसरा, क्योंकि मैंने आपको इनिशियली बोला था कि आपको वन से आगे बात करना है, ठीक है ना। ये जो नंबर है आपके पास में two minus root two by two, ये वन से छोटा है, that means ये मिनिमा इसलिए भी नहीं हो सकता, और वैसे ऑप्शन में भी आपको दे ही नहीं रखा है, ठीक है। तो कोई नन ऑफ these they रखा है तो कंफ्यूजन किसी को नहीं होना चाहिए कि मिनिमा वाला जो पॉइंट होगा वो two plus root two by two होगा। क्लियर है? चलिए, तो इसका सही ऑप्शन कौन सा हो गया, सेकंड। अब अगले क्वेश्चन जो हो रहेगा उसके अंदर भी आपका ये ग्राफ काम में आएगा, ठीक है ना। तो इसे पॉइंट ध्यान में रखिएगा, two plus root two by two जो पॉइंट आ रहा है, ठीक है ना, उसमें उसका आगे अगले क्वेश्चन में देखो क्या यूज होता है उसके बारे में अपन लोग बात करते हैं। एक सेकंड रुकिए, that is question number six, the range of the function h x. हमें एच एक्स की रेंज चाहिए। अब रेंज में देखो उसका क्या यूज होगा, उसका रूज, उसका यूज ये रहेगा कि हमारा ऐसा जो ग्राफ आ रहा था, ठीक है, आ, ये जो पॉइंट आ रहा था अपने पास में two plus root two by two, और इसके बाद में ग्राफ आपका इंक्रीज हो रहा था, ठीक है। तो देखो क्या हो रहा है वहां पे, आपको कहां से कहां तक बात करनी है, आपको x equal to one से इनफाइनाइट में बात करनी है। Two plus root two by two के पहले आएगा वन, इसके पहले किधर भी आप पुट कर लीजिए, मान लेते हैं कि x बराबर वन यहाँ पर है। तो अगर मैं रेंज की बात करूं तो देखो इधर से स्टार्ट होते हुए ऐसे जाएगा आगे की तरफ, ऊपर की तरफ, ठीक है। इसी ग्राफ के अंदर आपको बात करनी है रेंज की, तो मिनिमम वैल्यू कहां पर मिलेगी फंक्शन, क्योंकि वैसे भी ये लोकल मिनिमम वाला पॉइंट है तो मिनिमम वैल्यू इसी पॉइंट पर मिलेगी। अच्छा, अगर आपके पास में ये डोमेन ना होती तो फिर माइनस इनफाइनाइट तक चला जाता ना, अगर वन से इनफाइनाइट नहीं होता, बट क्योंकि आपको कंसीडर कर रखा है वन से इनफाइनाइट तक, इसलिए आपको उसके आगे ही बात करनी है, इसलिए फिर आपके पास माइनस इनफाइनाइट नहीं होगा, मिनिमम वैल्यू होगी इस पॉइंट पर, और इसको जब आप कैलकुलेट करोगे तो आपको ये मिलेगा, तो ये रहेगा आपके पास में थर्ड ऑप्शन सही। और मैक्सिमम वैल्यू आप सबको दिखाई दे रही है कि इनफाइनाइट तक जाएगी, तो इधर आप इनफाइनाइट तक कहीं पर भी उसको ले जा सकते हैं। क्लियर है सभी को? तो ये थे आपके बहुत ही दो शानदार से पैसेज एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव पर रिलेटेड थे। अब हम आगे बात कर लेते हैं अपने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के बारे में। सो चलिए बात करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन क्या है देखो, क्वेश्चन नंबर वन के अंदर आपको दे रखा है the abscissa of a point on the curve, ठीक है ना, ये जो कर्व है, ठीक है ना, the abscissa of a point on the curve, उसका एब्सिसा निकालना है। आपको दे रखा है the normal at which cut of the numerically equal intercept from the coordinate axis. इसका क्या मतलब हुआ देखो, न्यूमेरिकली इक्वल इंटरसेप्ट में साइन चेंज हो सकता है, ठीक है, लेकिन आपके सामने आपकी जो लाइन होगी x by a plus y by b बराबर वन, ठीक है ना, इसमें ये दोनों की न्यूमेरिकली वैल्यू सेम रहेगी, ठीक है ना, इन दोनों की वैल्यू न्यूमेरिकली सेम है, मतलब एक वन और एक माइनस वन हो सकता है, ठीक है, एक टू और दूसरा माइनस टू हो सकता है, बट उनके मैग्नीट्यूड की वैल्यू चेंज नहीं होगी, ठीक है। और अगर नॉर्मल ऐसा है तो फिर उसकी स्लोप क्या क्या हो सकती है बच्चों, या तो वन हो सकती है और या माइनस वन हो सकती है, ठीक है ना, या तो एम वन होगा या एम बराबर माइनस वन होगा। That means ये जो आपको क्वेश्चन दे रखा है इसके अंदर जो आपका नॉर्मल है उस नॉर्मल की जो स्लोप होगी उसको एक बार वन के बराबर करना है और एक बार माइनस वन के बराबर करना है, और abscissa of the point on the curve, और हमें उस पॉइंट के ऊपर उसके एक्स कोऑर्डिनेट की वैल्यू निकालनी है। क्लियर है? लेकिन इसमें जो इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके सामने वो ये रहेगा बच्चों, इसको ध्यान में, ये आप चीज आपको पता होनी चाहिए, इस तरीके से कैलकुलेट करना आना चाहिए। चलिए बात करते हैं नॉर्मल की स्लोप कितनी आएगी। सो, सबसे पहले इसको डिफ्रेंशिएट किया, so x into d y by d x, ठीक है, एक काम करते हैं, एक साइड से करते हैं ताकि अपन इसको पूरा लिख भी पा लें पाए यहाँ पे। तो क्या आएगा देखो, नहीं तो एक काम करेंगे अगले पेज पे चल लेते हैं, एक्स वाई बराबर ए प्लस, चलो यही कर लेते हैं क्योंकि फिर वापस आना पड़ेगा ऑप्शन देखने के लिए। इसको डिफ्रेंशिएट किया, एक्स का डिफ्रेंशिएशन करोगे तो ए का वन, वाई का वन, एक्स का वन, वाई प्लस वाई का करोगे तो x into d y by d x साथ में आएगा two time a plus x, ठीक है ना, two time a plus x और x का कितना हो जाएगा one. So d y by d x कितना आ गया अपने पास में, d y by d x बराबर आ गया two time a plus x minus y divide by x, ठीक है। और ये किसकी स्लोप है बच्चों, ये स्लोप है आपके सामने नॉर्मल की, ठीक है, और सॉरी ये टेंजेंट की स्लोप होती है। अच्छा, अपने पास में दोनों आ रहे हैं वन और माइनस वन, that means आपके पास में टेंजेंट की स्लोप भी दोनों होगी वन और माइनस वन, तो इसको एक बार वन के बराबर करते हैं और एक बार माइनस वन के बराबर करते हैं, देखो कितना आएगा, प्लस माइनस वन कर देते हैं, देखो कितना आएगा यहाँ से। So two time a plus x will be minus will be equal to y plus minus x, ठीक है। और ये y जो है इसको क्योंकि हमें x की वैल्यू चाहिए तो यहां से वैल्यू निकाल करके y की वैल्यू हम यहाँ पुट कर देते हैं, तो हमें मिलेगा देखो two time a plus x will be equal to y। y को आप पुट कर सकते हो a plus x का whole square divide by x और प्लस माइनस x, ऐसा आ जाएगा। इसको सॉल्व कर लीजिए, इसको सॉल्व करने से देखो कितना आएगा, एलसीएम ले लीजिए सबसे पहले तो x इधर आ जाएगा, so two x into a plus x will be equal to a plus x का whole square into plus minus x square, ठीक है। एक काम करते हैं, a plus x को इधर ले आते हैं तो एक a plus x common आ जाएगा और पीछे बचेगा यहाँ पर टू एक्स और उधर से आएगा minus a minus x. A plus x तो कॉमन आ जाएगा और माइनस साइन रहेगा तो दूसरे वाले के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा और that will be equal to plus minus x square. तो कितना आ रहा है देखो, a plus x into x minus a, so this will be equal to x square minus a square. एक बार x square के बराबर करेंगे और दूसरी बार माइनस एक्स स्क्वायर के, क्लियर। तो देखो जब आप इसको x square के बराबर करोगे तब तो क्या आएगा, माइनस ए स्क्वायर बराबर जीरो, तो वहां से तो कोई x अपने को नहीं मिल रहा है। बट जब आप इसको इस दूसरे वाले के बराबर करोगे माइनस एक्स स्क्वायर के, तो यहां से देखो आपको वैल्यूज मिलेगी x square minus a square बराबर माइनस एक्स स्क्वायर, तो कितना आएगा एक्स स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर बाई टू, ठीक है। That means x बराबर plus minus a by root two, ठीक है। तो इन दोनों पॉइंट के ऊपर आपके सामने इसकी स्लोप की वैल्यू कितनी आएगी, वन और माइनस वन। तो ऐसे कौन कौन से ऑप्शन है आपके पास में, एक तो first option minus a by root two और एक थर्ड ऑप्शन भी सही होगा बच्चों, इसको भी आप ए बाई रूट टू लिख सकते हो। So first and third both option will be correct in this question. Clear है सभी को? चलिए आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। क्या है देखो, आओ बात करते हैं।
इस क्वेश्चन में आपको क्या दे रखा है, क्या करना है, देखो the coordinate of the point on the graph of the function this where the tangent line are the perpendicular to this line. देखो टेंजेंट लाइन इसके परपेंडिकुलर है, इसका मतलब इसकी स्लोप निकाल लो पहले, तो कितनी आएगी, m बराबर माइनस आठ बटे दो, so that will be equal to minus four. तो इसकी स्लोप माइनस चार है, ठीक है, तो टेंजेंट की जो स्लोप होगी, क्योंकि टेंजेंट लाइन इसके परपेंडिकुलर है, तो उसकी स्लोप कितनी हो जाएगी, dy by D x की वैल्यू उस पॉइंट पर, ठीक है ना, आ, उसकी वैल्यू इसका रेसिप्रोकल और with negative sign, so that is one by four, ठीक है। अब अपने को क्या करना है, अपने को पॉइंट्स ऑफ कॉन्टेक्ट निकालने हैं, ठीक है, टेंजेंट और ये कर्व दोनों कहां पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो उसके लिए अपने को कर्व की इक्वेशन दे रखी है, वहां से भी अपन क्या कर लेते हैं, वहां से भी अपन वैल्यू निकाल लेते हैं किसकी, dy by D x की। इसका डिफ्रेंशिएशन करने के लिए जब भी लीनियर बाय लीनियर हो तो थोड़ा आप आसान तरीके से सॉल्व कर लें। कैसे सॉल्व करेंगे आसान तरीके से, इसमें से माइनस वन प्लस वन कर दीजिए, तो ये बनेगा x minus two plus one divide by two minus x, ठीक है ना। अब इसको इंडिविजुअली डिवाइड कर दीजिए, तो ये तो हो जाएगा आपके सामने माइनस वन और ये हो जाएगा plus one upon two minus x, ठीक है। और चाहो तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, माइनस वन और साथ में minus one upon x minus two, ये y आ गया। तो यहां से dy by D x कितना आएगा, चाहो तो आप सीधा भी डिफ्रेंशिएशन कर सकते हो, बट इससे थोड़ा जल्दी हो जाएगा। इसका डिफ्रेंशिएशन जीरो, इसका क्या होता है वन अपॉन टी का होता है minus one upon t square, minus sign पहले से प्रेजेंट है तो वो हो जाएगा टी स्क्वायर, ठीक है। और ये dy by D x किसके बराबर है, ये वन बाई फोर के बराबर है। तो इसको सॉल्व कर लीजिए, इसको सॉल्व करने से देखो आपको आपके पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट्स मिल जाएंगे। सो फर्स्ट पॉइंट तो कितना आएगा, देखो x minus cross multiply करोगे तो x minus two का होल स्क्वायर बराबर four, so x minus two बराबर टू एंड माइनस टू, जब टू के बराबर करोगे तो x की वैल्यू फोर मिलेगी, और जब इसको आप माइनस टू के बराबर करोगे तो x की वैल्यू कितनी मिलेगी बच्चों, जीरो। तो जीरो और फोर दोनों आ रहे हैं। अब देखिए पॉइंट्स निकालते हैं, जब जीरो पुट करोगे इसके अंदर y की वैल्यू किसके अंदर, इस फंक्शन के अंदर, तो x को अगर जीरो पुट करेंगे तो x zero minus one that is minus one divide by two, ऐसा पॉइंट आएगा। और अगर x की वैल्यू अगर आप फोर पुट करते हो बच्चों तो कितना आएगा देखो, four minus one that is three divide by two minus four that is minus two, so four comma minus three by two. ऐसे कौन कौन से ऑप्शन है बच्चों, एक तो है zero comma minus one by two third option, और एक है बच्चों आपका fourth option four comma minus three by two. तो ये दोनों के दोनों ऑप्शंस बच्चों आपके क्या है, सही आंसर होंगे। क्लियर है सभी को? चलिए आगे चलते हैं और बात कर लेते हैं next question, that is question number three. Question number three क्या है देखो, देखो ये क्वेश्चन अगर फॉर एग्जांपल आपका सिंगल करेक्ट में आता तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन होता, बट मल्टीपल करेक्ट में आया तो थोड़ा सा आपको इसको ध्यान से करना पड़ेगा, ठीक है ना, ताकि आ, कोई भी ऐसा ऑप्शन जो सही हो और आप अगर उस तक ना पहुंच पाए, ठीक है, तो आपका क्वेश्चन गलत हो सकता है। तो क्योंकि अलग अलग टाइप के ऑप्शंस आपको इसके अंदर दिए गए हैं तो आपको सारे ऑप्शंस को चेक करना है कि क्या ये ऑप्शन सही हो सकता है। तो चलिए बात कर लेते हैं अकॉर्डिंग टू the option किस किस तरीके से हम इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो देखो सबसे पहले एक ऑप्शन के अंदर इसमें कॉट स्क्वायर एक्स लिखा हुआ है, that means इसको हम एक बार तो कॉट स्क्वायर एक्स में कन्वर्ट करेंगे। सेकंड के अंदर आपको टेन स्क्वायर एक्स लिखा हुआ है तो एक बार अपन इस नीचे वाले को टेन स्क्वायर एक्स में कन्वर्ट करेंगे। तीसरे ऑप्शन में चलते हैं, यहाँ पर कॉस टू एक्स लिखा हुआ है तो एक बार अपन इसको कॉस टू एक्स में कन्वर्ट करेंगे। और फोर्थ वाले के अंदर यहाँ पर साइन टू एक्स लिखा हुआ है, that means अपन नीचे वाले को साइन टू एक्स में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो चलिए चेक कर लेते हैं कि कौन कौन से ऑप्शन सही। आपको बिल्कुल इसको चारों बार सॉल्व करना पड़ेगा तभी आप इसमें सही आंसर तक पहुंच पाएंगे। क्लियर है? चलिए बात कर लेते हैं। सबसे पहले इसको लिखा मैंने, देखो कॉस और साइन वाले की बात कर लेते हैं ना, फिर टेन की बात कर लेंगे। तो उसके लिए क्या करेंगे, आ, इसके लिए आपको क्या करना है, नीचे वाले को लिखना है sine two x divide by sine square x plus cos square x को लिख सकते हो आप sine square x plus cos square x का होल स्क्वायर और minus two sine square x cos square x. अच्छा एक काम करता हूं बच्चों, मैं साइन स्क्वायर एक्स को एस और कॉस स्क्वायर एक्स को सी ले लेता हूं, ठीक है ना, ताकि अपने को बार बार इतना बड़ा लिखने की जरूरत ना पड़े, ठीक है। क्या है देखो, साइन स्क्वायर एक्स बराबर एस और कॉस स्क्वायर एक्स बराबर सी, ठीक है ना। ये लेकर के अपन करते हैं ताकि अपने थोड़ा कम रहेगा। साइन टू एक्स का फॉर्मूला लगा दो पहले तो, two sine x cos x d x divide by sine की पावर फोर प्लस कॉस की पावर फोर को लिखा sine square x plus cos square x का whole square minus two sine square x cos square x, ऐसा आ जाएगा। फिर आगे चलते हैं, देखो ये two sine x cos x d x था ऊपर, नीचे कितना आ जाएगा देखो वन माइनस, इसको टू से मल्टीप्लाई कर दिया, टू से डिवाइड कर दिया तो नीचे तो टू, ऊपर four sine square x cos square x को क्या लिख दिया two sine x cos x का होल स्क्वायर। आगे फिर चलते हैं, देखो नीचे ले, नीचे लिख लेते हैं क्या आएगा देखो, ठीक है ना, two sine x cos x का whole square into d x, यहाँ पर कितना था two sine square x cos square x, ठीक है। कितना आएगा देखो two sine x cos x को अब थोड़ी देर के लिए अपन क्या मान लेते हैं, टी मान लेते हैं, ठीक है। या पहले एक बार और सिंप्लीफाई कर लो वापस, अब ऊपर वाले को फॉर्मूले वापस लिख दो sine two x d x, ठीक है। नीचे कितना आ जाएगा two minus sine square two x, ठीक है ना, इसका स्क्वायर हो जाएगा, साइन टू एक्स का फॉर्मूला है और उसका स्क्वायर हो जाएगा। अब देखो ऊपर अगर साइन टू एक्स है ना तो इसको कॉस में कन्वर्ट करना पड़ेगा नीचे वाले को, तो इसको लिखा one minus cos square x, तो ये हो जाएगा देखो sine two x d x divide by Two minus one that is one, और one minus cos square two x लिखोगे इसको, ठीक है ना। तो टू माइनस वन तो वन हो गया, और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा आपके सामने कितना, कॉस स्क्वायर टू एक्स, ठीक है। अच्छा, इसमें जब एलसीएम लोगे तो एक टू भी आएगा आपके सामने, ठीक है। जब यहाँ पर आपने ये जो टू लिखा है नीचे, तो एलसीएम लोगे तो टू आएगा, तो उस टू को आप कहाँ रख दे, इधर बाहर रख दे, तो वो टू भी आपका इधर साथ में चलता रहेगा। अब इसके अंदर अगर आप cos 2x को t मान लेते हो, ठीक है, तो ऊपर वाला तो बन जाएगा देखो dt माइनस dt, और नीचे वाला बन जाएगा वन प्लस टी स्क्वायर, है ना। cos 2x बराबर क्या माना अपन ने, t, तो cos का डिफरेंशिएशन क्या होता है, minus sine two x into two into d x बराबर डी टी। तो देखो बाकी तो सब है आपके पास, साइन टू एक्स भी है, डी एक्स भी है, टू भी है, बस माइनस साइन नहीं है, तो माइनस साइन को उधर लगा दो। और इसका इंटीग्रेशन क्या होता है, इसका इंटीग्रेशन होता है टेन इनवर्स टी, बाहर माइनस साइन, और that is minus tan inverse कितना हो जाएगा, minus tan inverse cos two x, t की वैल्यू वापस पुट कर दो, प्लस सी। तो ऐसा कोई ऑप्शन है? बिल्कुल है, देखो थर्ड ऑप्शन जो कि आपका सही आंसर होगा, ठीक है। अब क्या ये हो सकता है क्या cot inverse sine two x वाला? तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है बच्चों। क्यों? क्योंकि ऐसा करने के लिए इसको साइन में रखना पड़ेगा, बट ऊपर वाले को कॉस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, बट ऊपर वाले को अपन कॉस में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं, इसलिए ये जो चौथा ऑप्शन होगा ये हंड्रेड परसेंट आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्लियर है? चलिए ये तो आ गया आपके पास में थर्ड और फोर्थ ऑप्शन। अब बात कर लेते हैं अपन अपने पहले और दूसरे ऑप्शन के बारे में, ठीक है। आइए देखते हैं कि उसके बारे में कैसे पता चलेगा। अच्छा, एक तरीका तो ये भी है कि आप इसी को आगे कन्वर्ट कर लो, जैसे ये ऑप्शन सही आ गया, ठीक है, तो cos 2x के अंदर फॉर्मूला लगाओ, इसको सिंप्लीफाई करके देखो कि इसमें से कौन सा ऑप्शन आ रहा है। बट ज्यादा बेटर है इसको कन्वर्ट करने के बजाय इसको दूसरे तरीके से अगर अपन सॉल्व करें, two sine x cos x divide by sine की पावर फोर प्लस कॉस की पावर फोर डी एक्स, ठीक है। एक काम करते हैं, इसको कॉस की पावर फोर से डिवाइड करते हैं, तो देखो क्या आएगा, two sine x upon cos x tan x, एक कॉस एक्स कट जाएगा, पीछे बचेगा sec square x divide by tan की पावर फोर एक्स प्लस वन, ठीक है ना। कॉस की पावर फोर एक्स से डिवाइड कर दिया तो ऐसा हो गया। एक बार इसको और डिवाइड कर देते हैं, देखो इस बार साइन की पावर फोर एक्स से डिवाइड कर देते हैं, तो इस बार क्या आएगा, देखो टू साइन एक्स कट जाएगा, cos x upon sine x will be cot x, और साथ में आएगा cosec square x divide by sine की पावर फोर कट जाएगा और ये बन जाएगा कॉट की पावर फोर एक्स। यहां तो किससे डिवाइड किया अपन ने, यहां तो डिवाइड किया अपन ने साइन की पावर फोर से, और यहां पर डिवाइड किया अपन ने किससे, कॉस की पावर फोर से, है ना, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को। अब देखो इसमें तो टेन स्क्वायर एक्स को टी मान लो, तो ये तो हो गया देखो टी स्क्वायर प्लस वन और ऊपर वाला बन जाएगा डी टी।
इसमें कॉट स्क्वायर एक्स को टी मान लो तो ऊपर वाला तो बनेगा माइनस अल्फा मान लो two d alpha divide by one plus alpha square. अब देखो जो कॉट इनवर्स वाले में कॉट के फॉर्मेट में आंसर है, ठीक है, तो one upon one plus alpha square का कॉट के फॉर्मेट में क्या होता है, इंटीग्रेशन माइनस साइन के साथ होता है, सो माइनस माइनस आपके पास में क्या हो जाएगा, अच्छा ये टू भी हट जाएगा ना, टू नहीं आएगा, two into cot x into cosec square x ही आएगा माइनस डी अल्फा, तो minus of cot inverse alpha, एक माइनस साइन पहले से पता है, सो इसका आंसर आएगा कॉट इनवर्स अल्फा, अल्फा की वैल्यू क्या है, cot square alpha plus c, ठीक है, तो प्लस में आएगा cot inverse cot square alpha, बिल्कुल आपको प्लस साइन दिया गया है, तो ये सही आंसर है, ठीक है। टेन वाले का आंसर भी देखो कॉट इनवर्स में है, तो इसका आंसर भी कॉट इनवर्स के फॉर्मेट में लिखो, तो कॉट के फॉर्मेट में इसका आंसर क्या होता है, माइनस कॉट इनवर्स टी, और टी किसको माना था अपन ने, tan square x plus c को। क्या इस फॉर्मेट में दिया गया है, तो बिल्कुल देखो ये इसी फॉर्मेट में दिया है, तो ये भी आपका सही आंसर है। तो इस टाइप के जो क्वेश्चंस आते हैं मल्टीपल चॉइस में, आपको सारे ऑप्शंस को देखने हैं कि कौन कौन से पॉसिबल हो सकते हैं। ये तीनों सही है, चौथा नहीं होगा क्योंकि साइन टू एक्स वहां पर किसी तरीके से नहीं आ सकता था, हमने वहां पर साइन वाले आ, जब फॉर्मेट किया था तो वहां पर देखा था उसको, ठीक है। So first second and third all three are will be correct, clear. चलिए आगे चल लेते हैं, बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर के बारे में। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर फोर हमारा, क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर हमें एक फंक्शन दिया गया है और उस फंक्शन का क्या करना है, उस फंक्शन के अंदर आपको बताना है odd function, bijective function, minima, maxima, inflection point क्या है, ये सब चीजें बात करनी है। तो उसके लिए हमें फंक्शन चाहिए, तो फंक्शन निकाल लेते हैं, फिर हमें पता चल जाएगा सारी चीजें कि कौन कौन सी चीजें किस किस तरीके से आ रही है। चलिए बात करते हैं, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा, देखो एफ डैश। अच्छा डिफ्रेंशिएशन क्यों कर रहे हैं, देखो एक पेपर पहले भी मैंने किया था, आप लोगों ने देखा होगा, जब ये डिफ्रेंशिएशन वाली कोई टर्म दी हुई हो, फंक्शनल इक्वेशन का क्वेश्चन हो, तो उसको एक बार डिफ्रेंशिएट करके देख लें क्या आता है। एक्स के रेस्पेक्ट में मैं इसको with respect to x differentiate कर रहा हूं, तो f dash of x plus y, y constant रहेगा वहां पर, तो इसका डिफ्रेंशिएशन वन, इसका zero will be equal to f dash x plus f of y का डिफ्रेंशिएशन जीरो प्लस एक्स का करेंगे, अच्छा इसको लिख लो x square y plus x y square, ऐसे लिख लो। एक्स के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं तो ये हो जाएगा आपका two x y plus y square, ऐसा हो जाएगा। अब इसके अंदर x को जीरो पुट कर दो, क्या पुट कर देते हैं, x बराबर जीरो, तो ये क्या बनेगा, f dash of y will be equal to f dash of zero, f dash of zero की वैल्यू जीरो दे रखी है अपने को, that is zero plus x को जीरो पुट करेंगे तो ये भी जीरो हो जाएगा प्लस वाई स्क्वायर, ठीक है। तो यहां से अपने को क्या मिल गया, एफ डैश ऑफ वाई बराबर y square, so f dash of y को एक्स से रिप्लेस कर दो, so that will be equal to x square, ठीक है। इसको इंटीग्रेट कर लीजिए, सो एफ एक्स बराबर x cube by three plus c, और ऐसा करने से जो आंसर आपके पास में आएंगे उनके बारे में बात करते हैं, तो देखते हैं कि कौन कौन से आ रहे हैं। सो एफ एक्स बराबर x cube by three plus c, तो हमें सी निकालना पड़ेगा सबसे पहले, वो बहुत आसानी से निकाल सकते हो आप। इसमें एक्स और वाई दोनों को जीरो पुट कर दो, तो एफ ऑफ जीरो बराबर f of zero plus f of zero plus zero, तो एक जीरो कट जाएगा। सो एफ ऑफ जीरो की वैल्यू जीरो आ रही है, तो ये जीरो है तो ये zero plus c, so c का वैल्यू भी कितना आ गया आपका जीरो। मीन्स आपका जो फंक्शन है एफ एक्स बराबर वो कितना आ गया बच्चों, एक्स क्यूब बाई थ्री। अब देखो अपन पूरा एनालिसिस कर सकते हैं अपना आसानी से, क्या आ रहा है देखो, एफ एक्स आ गया हमारे पास में एक्स क्यूब बाई थ्री, ठीक है। अगर इसमें किसी को डाउट हो तो एक बार दोबारा देख लीजिएगा सॉल्यूशन, वीडियो को पीछे लेकर के। ये फंक्शन आ गया हमारे पास में एक्स क्यूब बाई थ्री। अब देखो अपने को क्या करना है इसके अंदर, आपको चेक करना है कि कौन कौन से ऑप्शन सही है। तो f is a odd function, बिल्कुल सही बात है, एक्स क्यूब है आपके पास में, आ, सिर्फ एक्स क्यूब दे रखा है तो एक्स के माइनस एक्स पुट करोगे तो माइनस साइन आएगा, so that is odd function, ये विषम फलन है, बिल्कुल सही बात है। F is a bijective mapping, f एक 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 ही आच्छादक फलन है, ये बात भी बिल्कुल सही है क्योंकि क्यूबिक है, हमें पता ही है हमेशा इंक्रीज होता रहेगा, तो इसकी रेंज भी ऑल रियल नंबर और हर एक पॉइंट पर इसकी एक ही वैल्यू मिलेगी। अगर वर्टिकल लाइन ड्रॉ करके देखें या सॉरी हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करके देखें तो एक लाइन एक ही बार कट कर रही है, that means एक एक भी है, आच्छादक भी है, दो दूसरा ऑप्शन भी सही है। F has a minima but no maxima, no, इसमें ना मिनिमा होगा ना मैक्सिमा होगा, क्यों? क्योंकि ये आपके सामने हमेशा इंक्रीजिंग फंक्शन है, एक्स क्यूब कैसा होता है हमेशा इंक्रीजिंग फंक्शन, तो ये बिल्कुल गलत बात है। F has inflection point, ये बिल्कुल सही है, क्यों? क्योंकि एफ डबल डैश एक्स इसमें साइन चेंज होगा, एफ डैश एक्स कितना है यहाँ पर x square, so f double dash x कितना आएगा टू एक्स, तो एक्स इक्वल टू जीरो के ऊपर इसके अंदर साइन चेंज हो रहा है पॉजिटिव से नेगेटिव में, पहले कॉनकेव डाउनवर्ड होगा उसके बाद कॉनकेव अपवर्ड होगा, that means इसमें एक इन्फ्लेक्शन पॉइंट होगा, ये बात हमारी बिल्कुल सही है, क्लियर है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो चलिए बच्चों बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में, क्या है देखो, let g square x into e x d x बराबर this and g of zero will be one, then find g of one will be less than. आपको बताना है जी ऑफ वन की वैल्यू किससे लेस होगी, इसके बारे में बात करनी है। चलिए बात करते हैं। तो क्या करेंगे देखिए, इसमें सबसे पहले तो इक्वेशन है, इसको दोनों साइड डिफ्रेंशिएट कर देते हैं विथ रेस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है ना। तो क्या आएगा देखो, यहाँ तो सिंपल इंटीग्रेशन का साइन हटेगा आपका, g square x into e की पावर एक्स, इंटीग्रेशन का साइन हो, डिफ्रेंशिएशन करना हो तो बस इंटीग्रेशन के साइन को हटा दीजिए। इधर करेंगे तो चेन रूल लगाते हैं, देखो कितना आएगा, three time g square of x divide by three, ये तो पावर का डिफ्रेंशिएशन। अब जी एक्स का डिफ्रेंशिएशन करेंगे, so that is g dash x, और सी का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा बच्चों, जीरो। कांस्टेंट का क्या होता है, जीरो। तो इसके बाद में देखो क्या हुआ, जी स्क्वायर एक्स से जी स्क्वायर एक्स कट गया, थ्री से थ्री कट गया, तो हमें क्या मिला, g dash of x will be equal to e की पावर एक्स, ये फंक्शन आ गया। अब ये जो फंक्शन आया इससे अपने को जी ऑफ वन निकालना है, that means इसको वापस इंटीग्रेट करते हैं दोनों साइड, तो वापस इंटीग्रेशन किया हमने, तो यहां से अपने को जी एक्स की वैल्यू मिल गई, जी एक्स बराबर ई की पावर एक्स प्लस सी, ठीक है। अब g x, g of x बराबर ई की पावर एक्स प्लस सी है, आपको जी ऑफ जीरो की वैल्यू वन दी है, तो इसमें जीरो पुट करेंगे, सो जी ऑफ जीरो बराबर e to the power zero plus c, और इसकी वैल्यू कितनी है वन, तो इससे ये कट जाएगा और यहां से आपको सी का मान मिल जाएगा, that will be equal to zero, ठीक है। सी जीरो आ गया, यहां पुट करेंगे तो वापस आपको यहां से मिलेगा g of x will be equal to e की पावर एक्स, ठीक है। तो जी ऑफ वन कितना आएगा बच्चों, जी ऑफ वन की वैल्यू ई आएगी, और आपको ये बताना है कि ये जी ऑफ वन है ये इसमें से किससे लेस होगा, किससे कम होगा। तो क्या ये वन से कम होगा, तो ई का मान वन से कम नहीं होता है। क्या ई का मान ई से कम होगा, तो बिल्कुल नहीं होगा, ई का मान तो ई के बराबर होगा बच्चों, कम नहीं होगा, तो दूसरा ऑप्शन भी गलत है। ई स्क्वायर से कम होगा, ये बिल्कुल सही है, ई स्क्वायर की वैल्यू ई से ज्यादा होती है, that means E will be less than E square, that is correct, and similarly E cube से भी ई छोटा होगा, ठीक है, तो ये भी आपका सही आंसर है। So third and fourth both will be correct. Clear है बच्चों? चलिए आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में। क्या है देखो, क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर अगेन हमें एक इंटीग्रेशन करना है, आइए करते हैं, देखते हैं क्या आ रहा है। सो, यहां पर आपको दे रखा है one minus sine x cos x divide by cos x into root और two sine square x plus two sine x. So इसको देखते हुए ऐसे लग रहा है कि साइन इतनी बार आ रहा है तो ऊपर एक कॉस चाहिए, तो ऊपर एक कॉस लेने के लिए हमने यहां पर क्या कर दिया, कॉस स्क्वायर एक्स कर दिया। और कॉस स्क्वायर एक्स हमें पता होता है क्या होता है, one minus sine square x. अब इसके अंदर साइन एक्स को टी मान लेते हैं, तो cos x into d x हमारा क्या बन जाएगा, डी टी। तो इसको डी टी और साइन एक्स को मान लिया हमने टी, तो देखो कितना आएगा, that is one minus t into cos x into d x बन गया बच्चों d t, divide by cos square x को one minus sine square x लिखा था, so one minus t square और इंटू में साथ में आ जाएगा t square plus two t. नीचे वाले के फैक्टर कर दीजिए, so one minus t cancel out हो जाएगा, तो आपको मिलेगा d t divide by one plus t. और इसको भी देखो क्या लिख सकते हैं टी के फॉर्मेट में, वन प्लस टी क्योंकि बाहर है तो यह इसको देखते हुए ऐसा लग रहा है कि इसको ऐसा लिख सकते हैं अपन टी प्लस वन का whole square minus one, t square plus two t, one से वन कट जाएगा। और अब इसको इंटीग्रेट करना है। अब एक काम कर लेते हैं बच्चों, इसको वन प्लस टी को अल्फा मान लेते हैं, तो ये क्या बन जाएगा, ये डी अल्फा बन जाएगा डी टी।
So d t d alpha बन गया वन प्लस टी अल्फा। तो अब देखो हमारा इंटीग्रेशन क्या बन गया, d alpha divide by one plus t को क्या माना हमने, alpha into alpha square minus one. ये किस चीज का इंटीग्रेशन होता है बच्चों, that will be equal to sec inverse alpha का फॉर्मूला होता है ये, sec inverse alpha plus c. ठीक है, अल्फा किसको माना था, टी प्लस वन को, so sec inverse t plus one, और टी किसको माना था बच्चों, टी किसको माना था याद कीजिए, टी माना था साइन एक्स को, so one plus sine x और प्लस सी। तो ये आ जाएगा अपने पास। बिल्कुल देखो अपने को लिख रखा है sec inverse f x plus c, that means हमारा एफ ऑफ एक्स जो होगा वो लाई कितना होगा, वन प्लस साइन एक्स। अब आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा, then the possible value of range of f x is r, ठीक है ना, इसके परिसर के संभव मान क्या क्या हो सकते हैं। तो अपने को पता होता है बच्चों जो साइन एक्स होता है उसकी रेंज होती है माइनस एक से एक, ठीक है, तो इनमें वन ऐड करोगे तो क्या हो जाएगा बच्चों, ये जीरो हो जाएगा और ये टू हो जाएगा। That means zero से लेके टू के बीच में कुछ भी हो सकता है इसका परिसर, और जीरो से लेके टू के बीच में कौन कौन से ऑप्शंस आपको दिए गए हैं बच्चों। फर्स्ट ऑप्शन है आपका और सेकंड ऑप्शन है, ये both will be the correct. Third गलत हो जाएगा क्योंकि इस रेंज में नहीं आएगा, और फोर्थ नन ऑफ these they रखा है, तो सिर्फ दो ऑप्शन सही होंगे आपके, एक पहला ऑप्शन और एक आपका सेकंड ऑप्शन। ठीक है बच्चों, चलिए आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं next question, that is question number one in integer type. So आइए बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन का आंसर कितना आ रहा है। क्या करना है देखो यहाँ पर, यहाँ पर आपको डिफ्रेंशिएशन करना है, और डिफ्रेंशिएशन आप सभी बच्चे अच्छी तरीके से जानते हैं, अच्छी तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं विथ रेस्पेक्ट टू एक्स। तो सबसे पहले एक्स का डिफ्रेंशिएशन किया हमने, तो पीछे बचेगा बच्चों four into e to the power x y, x का डिफ्रेंशिएशन वन हो जाएगा। फिर बच्चों इसका भी डिफ्रेंशिएशन करना पड़ेगा ना, प्रोडक्ट रूल लगाना पड़ेगा। पहले x का किया, अब इसका करते हैं। देखो तो फोर एक्स कांस्टेंट रहेगा, e की पावर एक्स वाई का डिफ्रेंशिएशन e की पावर एक्स वाई, ठीक है। और अब करते हैं बच्चों x इंटू वाई का डिफ्रेंशिएशन, तो x का डिफ्रेंशिएशन वन इंटू वाई और साथ में आएगा बच्चों प्लस x इंटू वाई का कितना हो जाएगा d y by d x. So that will be equal to y का डिफ्रेंशिएशन फिर से आएगा बच्चों d y by d x और साथ में कितना आएगा बच्चों five sine square x, so that is five into two that is ten sine x cos x. ये आ जाएगा हमारे पास में। हमें x इक्वल टू जीरो पे करना है, तो x इक्वल टू जीरो इसमें पुट कर दीजिए कि y डैश ऑफ जीरो मतलब at x equal to zero है ना, यहाँ पर आपको जीरो पुट करना है। so x को वैल्यू जीरो पुट करोगे तो फोर इंटू ई की पावर जीरो हो जाएगा, ये पूरी टर्म जीरो हो जाएगी यहाँ से लेकर यहाँ तक, क्योंकि x का वैल्यू जीरो है बच्चों आपका, और equal to d y by d x, y इसका मतलब हुआ y डैश ऑफ जीरो, और प्लस साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है, so that will be equal to zero. So यहां से आपको वैल्यू मिल गई y dash of zero, d y by d x बराबर फोर इंटू ई की पावर जीरो वन होता है, so four into one will be four. तो आपका जो सही आंसर होगा वो कितना आएगा बच्चों, फोर। आपको इस तरीके से अपने आंसर की में इसको फिल करना है। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। क्या है देखो हमारा question number two. Question number two के अंदर आपको डिस्टेंस निकालनी है और वो भी कौन सी, मिनिमम डिस्टेंस। ठीक है, अच्छा ध्यान से इस टाइप के क्वेश्चंस काफी बार एग्जाम में आते हैं बच्चों, इसको बड़े अच्छी तरीके से आपको सॉल्व करना है। ध्यान से देखिए, अगर ये x1 one minus x to का होल स्क्वायर है तो इसको मैं y1 और इसको मैं अगर y2 मान लूं तो ये क्या है देखो, x1 one minus x to का whole square plus y1 minus y2 का होल स्क्वायर, ऐसा है। तो ये तो क्या लगाया हुआ है बच्चों, डिस्टेंस फॉर्मूला। अब आप कहेंगे कि सर हमें कैसे पता चलेगा इसको y1 और y2 मानना है, ठीक है। तो ये तो देखो आपकी प्रैक्टिस पे होगा, जितने आप प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। वैसे देखो अगर ये x1 minus x to है तो एक चीज ऐसा दिमाग में क्लिक करना चाहिए, सीधी चीज कि ऐसा डिस्टेंस अपन निकालते टाइम पर कब करते हैं, जब दूसरी term y1 minus y two होती है। अब क्या है देखो y1 का हमने इसको माना है तो इसका स्क्वायरिंग कर लें दोनों side, so y1 square बराबर two minus x one square, that means x one square plus y one square बराबर दो, ऐसा आ रहा है। ऐसे ही देखो बच्चों अपने y2 किसको माना है, y2 माना है अपने नाइन अपॉन एक्स टू को, तो यहां से कितना आ रहा है बच्चों, x two into y two बराबर कितना आ रहा है, नाइन। अब ध्यान से देखो बच्चों ये क्या है, ये एक सर्कल है जिसके ऊपर एक पॉइंट आपको रखा गया है x one comma y one, ठीक है। और ये क्या है बच्चों, ये एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है जिसके ऊपर एक पॉइंट है आपका x two comma y two, और आपको यही तो करना है, इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच की मिनिमम डिस्टेंस आपको पूछी गई थी, x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। That means बच्चों आपको इस सर्कल और इस रेक्टेंगुलर हाइपरबोला के बीच की मिनिमम डिस्टेंस निकालनी है। ये सर्कल का सेंटर होगा जीरो कॉमा जीरो और रेडियस होगी बच्चों कितनी, टू, रूट टू, रेडियस कितनी होगी रूट टू, और ये है बच्चों आपका रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। इन दोनों के बीच की मिनिमम डिस्टेंस, मिनिमम डिस्टेंस हमेशा अलोंग दी नॉर्मल लाई करती है और सर्कल का नॉर्मल क्या से पास करता है उसके सेंटर से। सो जीरो कॉमा जीरो से ये वाला जो पॉइंट है आपके पास में, पहले हम ये डिस्टेंस निकालेंगे ओपी और फिर इसमें से सर्कल की रेडियस सब्ट्रैक्ट कर देंगे। सो ओपी माइनस are ये हो जाएगा बच्चों आपका क्या, मिनिमम डिस्टेंस। अब ये कैसे निकालेंगे, आइए इसके बारे में बात करते हैं। देखो ये पॉइंट तो अपने को पता है जीरो कॉमा जीरो, ठीक है ना, ओपी और आर भी अपने को पता है रूट टू है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं पी के कोऑर्डिनेट्स क्या आने वाले हैं, तो उसके लिए क्या करेंगे, देखो पॉइंट ओ अपने को पता है zero comma zero, point P के कोऑर्डिनेट इस पे मान लेते हैं ना, ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है, एक्स वाई बराबर नाइन। तो अगर मैं इसमें एक्स को बच्चों टी ले लेता हूं, ठीक है, तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी नाइन बाई टी।
तो देखो ये नॉर्मल है ना, तो इस नॉर्मल, क्योंकि इस पॉइंट को अपन ने वेरिएबल माना है, किस पे, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला पे, सर्कल पे नहीं माना, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। तो अपन क्या करते हैं, इसकी स्लोप दो तरीके से निकाल लेते हैं नॉर्मल की। एक तो आ, क्योंकि जीरो जीरो और t comma nine by t ये अपने को पता है, और दूसरा अपन इसको डिफ्रेंशिएशन कर सकते हैं, x का डिफ्रेंशिएशन करोगे तो y और y का डिफ्रेंशिएशन करोगे तो x into d y by d x बराबर जीरो, ठीक है। तो यहां से d y by d x बराबर कितना आ जाएगा बच्चों, d y by d x बराबर आ जाएगा माइनस वाई बाई एक्स। तो y कितना है अपने पास में, y क्या किसको माना था अपने, नाइन बाई टी और x t, so minus nine by t square, ठीक है। तो ये किसकी स्लोप है, ये टेंजेंट की स्लोप, तो नॉर्मल की स्लोप कितनी हो जाएगी बच्चों, टी स्क्वायर बाई नाइन, और ये किसके बराबर होगा आपके सामने, टी स्क्वायर बाई नाइन की जो जो वैल्यू है वो बराबर है आपके पास में y minus zero divide by x minus zero, that is t minus zero. तो एलसीएम लोगे टी स्क्वायर आएगा, सो टी की पावर फोर बराबर एटी वन आ गया। तो यहाँ से आपको टी स्क्वायर की दो वैल्यूज मिलेगी, नाइन और माइनस नाइन, माइनस नाइन हो नहीं सकती, टी की दो वैल्यूज मिलेगी थ्री और माइनस थ्री, दोनों में से कोई सा भी पॉइंट ले लीजिए आपका आंसर सेम ही आएगा। मैं टी इक्वल टू थ्री ले रहा हूं यहाँ पर, तो जब यहाँ पर आप टी की वैल्यू थ्री पुट करोगे तो पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट्स आ जाएंगे थ्री कोमा थ्री, ठीक है। पी आ चुका है, तो ओपी डिस्टेंस कितनी होगी बच्चों, थ्री का square nine plus nine eighteen, so root eighteen minus r, r कितना है बच्चों रूट टू, रूट एटीन को लिख सकते हो आप three root two minus root two, so that is two root two, ठीक है। लेकिन देखो बच्चों ये डिस्टेंस नहीं है आपके सामने इन दोनों पॉइंट की, ये क्या है, इसके डिस्टेंस का स्क्वायर है, क्योंकि इसमें रूट भी होता है ना, तो आपको डिस्टेंस नहीं निकालनी है दोनों पॉइंट की, आपको दोनों पॉइंट्स के बीच का ये जो पॉइंट है आपके पास में, ये जो डी है इसका स्क्वायर निकालना है, that means इसका स्क्वायर करना है आपको। तो लास्ट में जब आप इसका स्क्वायर करोगे टू रूट टू का, तो आपका जो सही आंसर आएगा इस क्वेश्चन में that is eight. तो ये बहुत ही एक अच्छा क्वेश्चन होता है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। इस तरीके से आपको ऐसे टाइप ऑफ क्वेश्चनों को सॉल्व करना होता है, ठीक है। कोई भी इसमें डाउट हो तो आप इसको एक बार फिर से देख सकते हैं पूरे सॉल्यूशन को स्टेप बाय स्टेप कि किस तरीके से हमने इसको सॉल्व किया है। क्लियर है? चलिए अब आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री के बारे में। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर आपको दिया गया है एक सर्कल यूनिट रेडियस का। बहुत ही अच्छी बात है, यूनिट रेडियस का सर्कल बड़ा अच्छा होता है। क्यों होता है अच्छा, आइए देखते हैं। ये रहा एक unit circle, through a point A on a unit circle a chord AP is drawn. A point को मैं कहीं भी मान सकता हूं, तो मैंने यहां पर मान लिया इस पॉइंट पर। तो इधर से एक कोई कॉर्ड आपको ड्रॉ करनी है बच्चों ए पी, बाकी आप कहीं पर भी मान सकते हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। क्लियर? चलिए Through a point A on a unit circle a chord AP is drawn and on the tangent at at A a point T is taken. देखो ध्यान से, through a point A on a unit circle a chord AP is drawn, ठीक है ना, एक कॉर्ड AP हमने ड्रॉ कर दी, and on the tangent at A a point T is taken such that AT बराबर AP। देखो इस पॉइंट A के ऊपर आपको एक टेंजेंट्स ड्रॉ करनी है और इसके ऊपर एक ऐसा पॉइंट लेना है आपको T कि सच that AP बराबर AT, ठीक है ना। ये दोनों डिस्टेंसेज आपकी कैसी होनी चाहिए बच्चों, बराबर। किसी भी तरीके से आप डायग्राम बना सकते हैं, इसमें कोई आपको दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद में क्या है कि अगर आप if TP produce meet the diameter through A at Q, देखो टीपी क्या है बच्चों, ये दोनों पॉइंट्स को मिलाने वाली लाइन। अगर आप इन दोनों को ज्वाइन करने, करते हुए अगर एक लाइन खींचते हो, यदि टीपी को आगे बढ़ाने पर, ये टीपी जो है इसको आगे बढ़ाने पर यह ए से जाने वाले व्यास को क्यू पर मिलती है। ए से जाने वाला व्यास मतलब एक ऐसी लाइन जो इसके सेंटर से पास करे उसको ये बिंदु क्यू पर मिलता है, ठीक है ना। ये बिंदु क्यू होगा बच्चों, आपको दोबारा पढ़ सकते हो। यदि टीपी को आगे बढ़ाने पर यह ए से जाने वाला व्यास, ठीक है ना, ए से जाने वाला व्यास कौन सा होगा, जो इसके सेंटर से पास करते हुए ऊपर की तरफ जाएगा, उसको क्यू पर मिलती है। तो ए क्यू का सीमांत मान ज्ञात करो जब बिंदु पी बिंदु ए पर अग्रसर होता है, ठीक है ना। Find the limiting value of A Q where P move up to A, ठीक है। देखो अपने को ऐसा ही कुछ करना है, आइए देखते हैं क्या करना है। देखो सबसे पहले तो आप इसको इससे ज्वाइन कर दो सेंटर से, ठीक है। अच्छा, आप सभी ने एक प्रॉपर्टी पढ़ी है, देखो उसका यूज करेंगे अपन यहाँ पर। इसको इससे ज्वाइन कर दो, परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो इसमें, ठीक है ना। ये x ले लो, इसको भी x मान लो और ये एंगल थीटा ले लो। तो देखो बच्चों, आपने एक प्रॉपर्टी पढ़ी है। प्रॉपर्टी क्या होती है कि टेंजेंट और कॉर्ड के बीच का जो एंगल होता है, ठीक है, उससे सेंटर पर उसी कॉर्ड से जो एंगल बनता है वो डबल होता है, ठीक है ना। प्रॉपर्टी आपने ऐसी पढ़ी है, ठीक है ना। एक टेंजेंट और एक कॉर्ड के बीच का एंगल जो होता है वही उसी कॉर्ड से उसके मेजर सेगमेंट पर होगा, ठीक है। और अगर यहाँ थीटा है तो सेंटर पर कितना होता है, टू थीटा। तो अगर ये एंगल थीटा है तो सेंटर पे टू थीटा होगा। ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होंगे तो ये भी थीटा होगा और ये भी थीटा होगा, ठीक है। क्योंकि सर्कल की रेडियस अपने को पता है वन, तो यहां से देखो अपन x अपॉन वन निकाल सकते हैं। X परपेंडिकुलर है, वन हाइपोटेनियस है, so that will be equal to perpendicular by hypotenuse sine theta. तो x बराबर आ गया अपने पास में साइन थीटा। X आ गया तो अपन एपी निकाल सकते हैं और एपी और एटी दोनों बराबर है तो एटी की वैल्यू आ गई आपके पास टू साइन थीटा, ठीक है।
ये तो निकाल ली अपन ने AT। अच्छा AT क्यों निकाला, क्योंकि हमें AQ की रिक्वायरमेंट है और ये टेंजेंट है और ये क्या है, ये व्यास है, तो इन दोनों के बीच का एंगल भी क्या होगा बच्चों, 90 डिग्री। टेंजेंट और व्यास के बीच का एंगल 90 डिग्री होता है। तो AQ निकालने के लिए हमें ये एंगल चाहिए होगा, इस एंगल को अल्फा मान लेते हैं बच्चों, क्योंकि AT और AP दोनों बराबर है तो आइसोसेल्स ट्रायंगल है, तो ये एंगल भी कितना होगा बच्चों, अल्फा। तो यहां से देखो एंगल सम प्रॉपर्टी से टू अल्फा प्लस थीटा बराबर कितना हो जाएगा, 180 डिग्री। तो यहां से अल्फा आ जाएगा बच्चों आपका 180 minus theta divide by two, ठीक है। और अब देखो AQ निकालने के लिए हमने क्या किया, AQ upon AT की लेंथ, क्योंकि AT अपने को पता है और AQ अपने को चाहिए, तो AQ upon AT कितना होगा, AQ upon AT perpendicular, इस बड़े ट्रायंगल में देखना बच्चों, इस बार इस वाले ट्रायंगल में AQ क्या है, परपेंडिकुलर, और AT क्या है, बेस। तो ये होता है आपका 10 और कितना अल्फा, अल्फा किसके बराबर है बच्चों, 180 by two means 90 minus theta by two, ठीक है। 10 90 माइनस थीटा कितना होता है बच्चों, कोट थीटा बाई टू। अब देखो आपको क्या करना है, find the limiting value if A Q when P move up to A. देखो अगर P A की तरफ मूव कर रहा है तो इसका क्या मतलब हुआ बच्चों, P A की तरफ मूव करने का मतलब बच्चों ये लाइन यहां पर आ जाएगी, ये लाइन यहां पर आने का मतलब देखो बच्चों ये लाइन जब यहां से इधर आएगी, ठीक है, तो ये पॉइंट इधर आएगा और ये पॉइंट इधर आने से मतलब ये वैल्यू इधर आएगी, मीन्स आपका जो टू थीटा है वो जीरो की तरफ अप्रोच करेगा और टू थीटा जीरो की अप्रोच करेगा मीन्स थीटा जीरो की तरफ अप्रोच करेगा। मीन्स बच्चों आपको लिमिट निकालनी है, limit theta tending to zero A Q, ठीक है। ए क्यू कितना है बच्चों, A T into cot theta by two, A T अपन निकाल चुके हैं, ये रहा देखो two sine theta, that is two sine theta divide by A T into cot theta by two, cot theta by two को नीचे ले आइए तो ये बन जाएगा tan theta by two, theta tending to zero, ठीक है ना, लिमिट निकालनी हो, ठीक है, तो आप क्या देखते हो कि ये जो पूरी वैल्यू है ये अगर जीरो की तरफ अप्रोच कर रहा है, ये भी अगर जीरो की तरफ अप्रोच कर रहा है तो आप साइन को और टेन को हटा सकते हो, ऊपर टू थीटा बचेगा और नीचे थीटा बाई टू बचेगा, थीटा से थीटा कट जाएगा, टू ऊपर चला जाएगा और आपका आंसर आ जाएगा बच्चों फोर, और यही है आपका सही आंसर, ठीक है। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, ये भी काफी अच्छा ज्योमेट्री का यूज करते हुए काफी अच्छा क्वेश्चन था एक। चलते हैं आगे, बात कर लेते हैं next question, that is question number four. क्या है देखो, इसमें हमें क्या करना है, इसमें आपको दे रखा है देखो एक px where b and c are the integers, b और c integers है, if px is the factor of both the equation then the value of px at x equal to one. देखो क्या करना है अपने को, कि px ये है, जहां पर ये जो px है ना, ये इसका भी फैक्टर है और इसका भी फैक्टर है। तो एक चीज देखो ध्यान से बच्चों, ये जो px है, ठीक है, x की power four plus six x square plus twenty five, ठीक है ना, इसका भी जो एक फैक्टर है वो आपका p of x है और एक कोई दूसरा फैक्टर है बच्चों, ठीक है ना, ध्यान से देखना, px एक ये फैक्टर है और एक कोई दूसरा फैक्टर है। ऐसे ही जो दूसरा वाला है आपके पास में थ्री एक्स की power four plus four x square plus twenty eight x plus five, ठीक है, तो इसका भी एक फैक्टर तो आपका पी एक्स है और एक कोई दूसरा फैक्टर है, ठीक है। तो अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं या सब्ट्रैक्ट कर दूं, ठीक है ना, अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं या सब्ट्रैक्ट कर दूं, ठीक है, इन दोनों को जोड़ दूं या सब्ट्रैक्ट कर दूं, तो px तो दोनों का फैक्टर है, वो बाहर कॉमन आ जाएगा, px तो दोनों का फैक्टर है, वो बाहर कॉमन आ जाएगा, और यहां पर क्या बचेगा, ये प्लस माइनस ये जो भी जो बचा हुआ जो फैक्टर होगा वो रहेगा दोनों जगह पे, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि px आपका फैक्टर होगा this plus minus this, ठीक है। अच्छा एक चीज और, अगर मैं इसको किसी कांस्टेंट k1 से इसको किसी कांस्टेंट k2 से मल्टीप्लाई कर दूं, k1 k2 से, ठीक है ना, तो भी क्या रहेगा, यहां पर k1 आ जाएगा इसके साथ में, यहां पर k2 आ जाएगा, अभी भी px उसका फैक्टर रहेगा, ठीक है। तो ये चीज आप सबको पता होनी चाहिए कि अगर कोई फंक्शन किसी पॉलिनोमियल का अगर कोई फैक्टर है, कोई दो पॉलिनोमियल का, तो उनको ऐड करने से, उनको सब्ट्रैक्ट करने से, उनको किसी नंबर से मल्टीप्लाई करने से, डिवाइड करने से भी वो उसका फैक्टर रहेगा, ठीक है। तो ऐसा ही अपने को देखो इस क्वेश्चन में करना है। क्या करेंगे देखो, आपको ये पता है, ठीक है, कि px बराबर x square plus b x plus c है, ठीक है। तो ये अगर उसका फैक्टर है तो ये इसको में से इसको घटा दें तो उसका भी फैक्टर रहेगा, और अगर इसको तीन से मल्टीप्लाई करके और घटा दे तो उसका भी फैक्टर रहेगा। तो six x square plus twenty five minus इसको इसमें से घटा देते हैं थ्री एक्स की power four plus four x square plus twenty eight x plus five, p x इसका भी फैक्टर है। अब इसको इसमें से क्या करेंगे, घटाएंगे, तो ये टर्म तो कट जाएगी x की पावर फोर वाली, तो कितना आएगा eighteen x square minus four x square, that is twenty five into three seventy five minus five और माइनस ट्वेंटी एट एक्स कितना आ जाएगा, that is fourteen x square minus seventy five minus five कितना हो जाएगा, पहले उसको लिख लो minus twenty eight plus seventy, fourteen common ले लीजिए, सो एक्स स्क्वायर माइनस कितना आएगा फोर एक्स प्लस फाइव, ऐसा आएगा।
X square minus two x plus five, ये आ जाएगा। इसका मतलब ये हुआ इसके घटाने से दो फैक्टर बनेंगे ना, उसमें से एक फैक्टर तो ये होगा आपका और दूसरा फैक्टर क्या होगा, 14 होगा, ठीक है। और ये फैक्टर आपका क्या हो जाएगा, क्योंकि px है वो क्वाड्रेटिक फॉर्मेट का है जिसमें b और c आपके कैसे है, इंटीजर्स है, और x square का कोएफिशिएंट है उसके अंदर। That means ये जो फैक्टर है क्वाड्रेटिक, क्योंकि इस इन दोनों से मिलाकर एक क्वाड्रेटिक फैक्टर वो यही बन सकता है। That means जो आपके पास में px होगा वो x square minus two x plus five के बराबर है, ठीक है। तो यहां से आपके पास में आपको px मिल गया, तो आप p of one की वैल्यू निकाल सकते हो। P of one की वैल्यू कितनी आ जाएगी, one minus two plus five, that is six minus two four. तो ये होगा बच्चों आपका सही आंसर। आपको जीरो फोर अपनी आंसर की में भरना है। क्लियर है? चलिए आगे चल लेते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में। क्या करना है देखो अपने को इस क्वेश्चन के अंदर, सभी को समझ में आ रहा होगा अच्छी तरीके से। कोई भी डाउट हो आप अपने क्वेश्चन को रिपीट करके दोबारा देख सकते हो, ठीक है, ताकि आपके सारे डाउट्स अच्छी तरीके से क्लियर हो जाए। क्या है देखो next question, if the area of the region bounded by the curve y बराबर tan x tangent at x equal to pi by four x axis is this. देखो ये tan x का ग्राफ होता है, अपने सबको पता है। इस तरीके से पाई बाई फोर पर टेंजेंट ड्रॉ करेंगे तो इसी टाइप की कुछ टेंजेंट्स आएगी। तो कौन सा एरिया निकालना है देखो, area region bounded by the curve y बराबर tan x, tan x से the tangent drawn at C tangent से तथा x axis से बाउंडेड एरिया, that means बच्चों आपको ये एरिया फाइंड आउट करना है, ठीक है। ये एरिया कैसे फाइंड आउट करेंगे, जीरो ये पॉइंट पाई बाई फोर है आपका, ठीक है। तो इसको जीरो से पाई बाई फोर तक टेन को इंटीग्रेट कर दें, जीरो से पाई बाई फोर तक टेन को इंटीग्रेट कर देते हैं और उसमें से ट्राइंगल का एरिया सब्ट्रैक्ट कर देते हैं बच्चों। ट्राइंगल का एरिया निकालने के लिए अपने को टेंजेंट की इक्वेशन चाहिए होगी, उसके लिए आपको dy by D x चाहिए होगा। So dy by D x बराबर कितना होगा, सेक स्क्वायर एक्स। इसमें पाई बाई फोर पुट करोगे तो सेक पाई बाई फोर की वैल्यू रूट टू होती है, उसका स्क्वायर करोगे तो टू। तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट आएगी आपके पास में y माइनस वाई वन। जब x पाई बाई फोर होगा तो y कितना आएगा बच्चों, वन बराबर m, m कितना है two into x minus x one, x one कितना है बच्चों पाई बाई फोर। ये पॉइंट वो पॉइंट है बच्चों जब आपके पास में क्या हो जाएगा, y zero हो जाएगा। तो y zero होगा तो x की वैल्यू कितनी आएगी देखो, x minus pi by four, so x बराबर आएगा pi by four minus one by two. तो ये पॉइंट P के कोऑर्डिनेट्स होंगे बच्चों pi by four minus one by two comma zero, ठीक है। और इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स है pi by four comma zero और इसकी हाइट है वन। तो अब आप इसको कर सकते हो, देखो टेन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, ठीक है, आप सबको पता होगा टेन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है बच्चों, that is L N of sine upon cos that is sec x का मोड। इसमें वैल्यूज पुट करनी है आपको जीरो से pi by four minus triangle का एरिया, ट्राइंगल का एरिया कितना होगा देखो one by two into base into height, base base कितना है देखो, इस पाई बाई फोर में से इसको घटाना है x two minus x one, तो पाई बाई फोर तो कट जाएगा और ये हो जाएगा प्लस वन बाई टू, तो यहाँ पर वन बाई टू आ जाएगा इंटू हाइट, हाइट की वैल्यू कितनी है बच्चों, एच बराबर कितना है आपका वन, सो इंटू वन। इसमें पाई बाई फोर पुट करेंगे तो सेक पाई बाई फोर की वैल्यू होती है root two, so L N of root two sec zero की वैल्यू वन होती है, लॉग वन की वैल्यू जीरो और minus one by two into one by two, one by two बाहर आ जाएगा, उसको कॉमन निकाल लीजिए, सो पीछे बचेगा L N two minus one by two. और देखिए आपको खुद को पता चलेगा आपने सही किया है नहीं किया। L N two minus one by two एक फैक्टर आपका बनना चाहिए, देखिए वन रहा है और जो बाहर है वन बाई टू वो किसके बराबर हो जाएगा आपका, वो बराबर हो जाएगा बच्चों किसके, के बाई टेन के। सो के बाई टेन बराबर वन बाई टू, सो के बराबर कितना हो जाएगा आपका फाइव। और यही है बच्चों आपका सही आंसर, आपको अपनी आंसर की में फिल करना है जीरो फाइव। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चल लेते हैं आगे और बात कर लेते हैं अपने इस पेपर का लास्ट क्वेश्चन का डिस्कशन। और आइए देखते हैं अपने को इसमें करना है क्या। This question from integration again, so आपको इंटीग्रेट करना है किसको, e की पावर x के साथ में जब भी कोई फंक्शन होता है तो अपन उसको लिखते हैं f plus f dash tan x plus cot x तो आपको दिया गया है, लेकिन टेन स्क्वायर एक्स नहीं, हमें चाहिए सेक स्क्वायर एक्स, तो इसको लिखा sec square x minus one, और कॉट नहीं हमें कोसेक चाहिए तो इसको लिखा minus cosec square x minus one, so minus minus plus one हो जाएगा, तो वन से वन कैंसिल आउट भी हो जाएगा। अब देखो इसका डिफ्रेंशिएशन यह रहा, इसका डिफ्रेंशिएशन यह रहा, ठीक है, तो ये किसके बराबर हो जाएगा बच्चों, e की power x tan x plus cot x, ठीक है ना। इसके बाद में क्या होता है, डिफ्रेंशिएशन वाला पार्ट हट जाता है, ठीक है ना। बस ये जो फैक्टर होता है जो आपके पास में बना हुआ होता है उसमें f plus F dash अगर दोनों होते हैं तो आप f dash को हटा दीजिए, पीछे f बचेगा। अब आपको करना क्या है बच्चों, f of pi plus c भी होता है ना, f of pi by three minus f of pi by six निकालना है। तो देखो f of pi by three कितना होगा, पहले तो e की पावर पाई बाई थ्री यहां पर पुट करोगे तो टेन पाई बाई थ्री, ठीक है ना, टेन पाई बाई थ्री होता है root three plus cot pi by three will be one by root three minus, आगे चलते हैं, अच्छा प्लस सी भी है इसमें, फिर माइनस पाई बाई सिक्स करेंगे तो e to the power pi by six ठीक है। इस बार क्या करेंगे, tan pi by six, tan thirty degree की वैल्यू होती है one by root three plus ये रूट थ्री और प्लस सी माइनस करना है तो माइनस सी हो जाएगा, तो सी से सी तो कट जाएगा बच्चों, इसका तो कोई यूज नहीं। यहां से देखो दोनों फैक्टर कॉमन है आपके सामने, इसको एलसीएम लेके बाहर ले लीजिए, सो थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा, सो फोर बाई थ्री को बाहर कॉमन ले लिया तो पीछे बचेगा e to the power pi by three minus e to the power pi by six. इसी फॉर्मेट में देखो आपको अपना आंसर दिया गया है, ये देखो ये रहा पी, आ, नीचे सा रूट थ्री आएगा ना, फोर बाई रूट थ्री, ठीक है ना, बिल्कुल हाँ। तो देखो क्या है, पी की जगह पर कितना है चार, तो पी बराबर तो चार, क्यू की जगह पर कितना है बच्चों तीन, पी क्यू आ गया, आर की जगह पर कितना है तीन और एस की जगह पर कितना है बच्चों छह, ठीक है। आपको निकालना क्या है, P plus Q plus R plus S, इन सबको जोड़ दीजिए, कितना आएगा आपका आंसर देखिए, four plus three seven, seven plus three ten, ten plus six sixteen, और यही भरना है आपको अपनी आंसर की के अंदर। क्लियर है? तो ये था बच्चों आपका JEE Adv का पेपर Test Series का, जिसका सॉल्यूशन हमने यहाँ पर देखा अच्छी तरीके से हर क्वेश्चन को, ठीक है। फिर भी अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई भी डाउट है तो अगेन आप अपने डाउट क्लास में आके उसको क्लियर कर सकते हैं, या उसको क्वेश्चन को आप दोबारा देखिए, दो बार देखिए, तीन बार देखिए, ठीक है। अगर आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर है टॉपिक से रिलेटेड तो I think इस पेपर के अंदर आपको अपने सारे डाउट्स अच्छी तरीके से क्लियर हो जाने चाहिए, ठीक है। इसी के साथ आज इसको यही कंप्लीट करते हैं, बाकी बातें करेंगे next time. Okay, thank you very much.